बीएस 6 की वज़े से स्कॉडा इंडिया ने अपनी कुछ बीएस 4 मॉडल्स की जो कार्स थीम उन्हें डिसकंटिन्यू कर दिया है और आज के इस वीडियो में आप देख पाऊँ कि बीएस 6 का क्या एफेक्ट पढ़ रहा है स्कॉडा इंडिया पे बीएस 4 बेड़ियो के पास इस स्कॉडा इंडिया ने इसकंटिन्यू कर दिया है अब आज के इस वीडियो में आपको यह पताने वालाओं बीएस 6 की वज़े से वीडियो को रस तक जरूद देखियेगा अगर आपको पसंद राता है तो लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलेगा अब नाव विदाउट वेस्टिंग एने मोर टाइम चलिए वीडियो शुरू करें Skoda India के पास कुछ ऐसी कर्स तीन कि B.A.S 4 का यूज किया जा रही है उनमें B.A.S 6 का यूज किया जा रही है उसे उसी वज़े से जो BS6 का एफेक्ट पढ़ा है Skoda India पे उसकी वज़े से Skoda India ने अपनी कुछ BS4 वाली models वाली जो cars थी उन्हें हटा दिया है so उसमें जो पहली car निकल के आती है वो है Rapid, Octavia and उसके बाद जो 3rd number पे निकल के आती है वो है Superb and जो 4th number पे निकल के आती है वो है Kodak and Kodak Scott so ये कुछ cars हैं जिने Skoda India ने एक तरीके से कह लिए ये discontinue कर दिया है and कुछ cars इनमें से ये ऐसी हैं जिनका इंजन उनमें replace किया जाएगा और उसे BS6 compatible बनाया जाएगा so अभी इन cars ने मैंने नाम आपको बताए उसको Skoda India ने इंडियन market से discontinue कर दिया है and अगर आप सोच रहे हो कि अब हम लोगी car कैसे ले पाएंगे या इसके बारे में क्या कुछ update है ये मैं आपको बताता हूँ जो सबसे पहले मैं आपको rapid के बारे में बताता हूँ and ये car जो थी इसमें जो engine का use किया जा रहा था वो था BS4 का and इसमें दो engine में आपको आती थी जो पहला engine था वो था 110 PS का 1.5 liters का TDI diesel engine and जो दूसर engine था जो दूसर model एक तरिके सा आप कहलो उसमें जो आपको engine देखने को मिलता था वो था 105 PS का 1.6 liters का MPI petrol engine and now अब इन दोनों engine को जो है discontinue कर दिया गया है मतलब अब आपको और ये जो engines हैं आपको Skoda Rapid में देखने को नहीं मिलने वाले and now इसकी जगा आप use किया जा रहा है Skoda Rapid में BS6 का engine and वो जो engine है वो है 110 PS का 1.0 liters का TSI petrol engine and अब आप लेना चाहते हो Skoda Rapid उसकी booking जो है वो पहले से ही start है आप जाके इसे book कर सकते हो and now next car जो निकल के आती है वो है Octavia and जो existing Octavia थी उसको जो है Skoda India ने discontinue कर दिया है and existing Octavia में जो आपको engine देखने को मिलते थे वो था 180 PS का 1.8 liters का TSI petrol engine so ये जो engine थे इनने आपको discontinue कर दिया गया है and कहाँ ये जा रहा है कि इसमें आपको next generation Octavia जो है वो आपको showroom में आपको देखने को मिल जाएगी 2020 के end तक so अब तक जो आपको Octavia देखने को मिलती थे उसको पूरी तरीके से discontinue कर दिया है और नहीं जो Octavia है उसे मतलब Auto Expo में दिखाया गया था and कहाँ ये जा रहा है कि आपको market में 2020 के end तक देखने को मिलेगी and news icon निकल के आ रही है वो ये है कि Skoda जो है वो आपको Octavia का RS version भी जो है first day से आपको दे दे and now अब आपनों चलते हैं next car की तरफ जो Skoda की तरफ से आती है वो है Superb and इसमें जो आपको BS4 का जो पहले engine आपको देखने को मिलते थे वो थे 180 PS का 1.8 liter का TSI patrol engine and एक और जो आपको diesel में देखने को मिलता था वो था 177 PS का 2.0 liters का TDI engine and ये news है कि इन दोनों engine को जो है अपग्रेड नहीं किया जाएगा BS6 में and इसके जगा पर आपको देखने को मिलेगा Superb का facelift model and इस facelift वाले model में आपको जो engine देखने को मिलेगा वो बिलकुल नय engine होगा BS6 वाला and वो जो engine होने वाला है वो है 190 PS का 2.0 liter का TSI patrol engine so पुराने वाले जो BS4 engine थे उनको BS6 में जो है अपग्रेड नहीं किया जा रहा है बलकि उसके जगा जो है एकदम new brand new engine वा आपको BS6 वाला use किया जाएगा and now हमानी जो last car निकल के आती है Skoda की तरफ से वो है Kodak and Kodak Scott इन दुनों ही कास में आपको diesel engine देखने को मिलता था जो कि था 148 PS का 2.0 liter का TDI diesel engine and इसे भी BS6 में जो है अपग्रेड नहीं किया जाएगा बलकि इस engine को replace कर दिया जाएगा नए वाले BS6 वाले engine से जो कि है 190 PS का 2.0 liter का TSI patrol engine जिसकी मदब से आपको drive all four wheel का support मिलेगा उसकी जगह पर आपको brand new engine आपको देखने को मिलेगा जो कि पेट्रोल में आएगा Kodak and Kodak Scott में and कहाई यह जादा है कि आपको Kodak and Kodak Scott जो दोनों models है आपको 2020 के end तक आपको showroom में देखने को मिल जाएगा so यह था BS6 का effect जो Skoda के कुछ cars पर पढ़ा so दोस्तों यह कुछ cars की Skoda की तरफ से जिनके बार मैंने आपको बताया जिनमें आपको changes जो आपको देखने को मिले है engines को लेकर वो मैं आपको बता चुका हूँ वीडियो में and now I hope आपको मेरा यह आज का वीडियो पसंद आया है तो नीचिक like का बटन है आप जाके like करके अपना support दिखा सकते हो इस वीडियो को अपने friends से share कर सकते हो चैनल को subscribe नहीं किया है तो बहुत important है नीचे रेटलर का बटन है जाओ जल्दी से जाके कर दो subscribe and वीडियो end करने से पहले मैं आपको कुछ ऐसे notice देना चाहता हूँ कि इस वीडियो में जो भी image और जो भी clips इस्तमाल की गई है उन सब का credit मैंने description में दिया हुआ है and अगर आपका कोई भी comment हो या कोई भी suggestion हो या कोई भी आप अपना feedback दिना चाहो तो नीचे comment box में आप अपसे लिख सकते हो and now अगर मुझसे कोई वीडियो में गलती हो गई हो या कुछ wrong information मैंने आपको गलती से बता दियो तो आप मुझे correct कर सकते हो comment box में अगर मुझे कुछ पता चलता है कि मैंने ये वीडियो में गलत बोला है तो मैं ऐसे वीडियो में ठीक कर देता हूँ या तो description में लिख देता हूँ so वीडियो को leave करने से पहले एक बार description चेक कर दे करो guys and now अब मैं मिलता हूँ आपको किसी और वीडियो में तब तक के लिए bye bye and take care